जिले के गौठानों के आसपास रहने वाले मूल निवासियों को रोजगार मुहैया कराने को लेकर सभी गौठानों में नवीन टेक्नोलॉजी का उपयोग कर नवाचार को बढ़ावा दिया जाएगा। इस दिशा में दुर्ग कलेक्टर द्वारा सक्रिय दौरा किया जा रहा है।
जिले के गौठानों में आने वाले दिनों में और संवर्धन किया जाएगा। सभी गौठानों में वर्तमान में चल रही आजीविका मूलक गतिविधियों में नवीन गतिविधियों को जोड़कर इनकी संख्या को बढ़ाया जाएगा, जिससे कि गौठान के आसपास रहने वाले मूल निवासियों के लिए ज़्यादा संख्या में रोजगार सृजित किया जा सके। गौठानों को और बेहतर बनाने की दिशा में कलेक्टर पुष्पेंद्र कुमार मीणा द्वारा सक्रिय दौरा किया जा रहा है। इसी कड़ी में उन्होंने आदर्श चंदखुरी गौठान से निरीक्षण किया और वो कोनारी व थनौद के गौठान भी पहुँचे। गौठान की स्व सहायता समूह की दीदियों का वर्तमान कार्य देखकर उन्होंने अपनी खुशी जाहिर की और गौठानों को और बेहतर बनाने की दिशा में नवाचार को अपनाने की बात कही। गौरतलब है कि गौठानों में हाईटेक डेयरी फार्म का निर्माण किया जाएगा, जिसमें डेयरी की शुरुआत उच्च नस्ल की गायों और भैंसों के साथ की जाएगी, जिसमें साहिवाल और गिर जैसे ज़्यादा दूध देने वाले गायों को स्थान दिया जाएगा, ताकि स्व सहायता समूह की दीदियाँ ज़्यादा से ज़्यादा आर्थिक लाभ ले सकें। इसके अलावा बकरी पालन और मशरूम जैसी गतिविधियों को भी गौठानों में शामिल किया जाएगा। इस अवसर पर कलेक्टर ने जहां-जहां कुक्कुट पालन केंद्र का कार्य किया जा रहा है, वहां गौठानों में मुर्गियों की क्षमता को 1000 करने का निर्देश संबंधित अधिकारियों को दिया। साथ ही अपने निरीक्षण के दौरान उन्होंने गौठान में बने शेड का बारीकी से निरीक्षण किया और संबंधित अधिकारियों को क्लोज्ड शेड में क्रॉस वेंटिलेशन को प्राथमिकता देने के लिए कहा, ताकि पशुधन गर्मी और आर्द्रता जैसी परिस्थितियों का बेहतर तरीके से सामना कर सके। वहीं कलेक्टर ने चंदखुरी गौठान में हुए कार्यों की विशेष रूप से प्रशंसा की। उन्होंने यहां के आर्नामेंट मछली पालन, कुक्कुट पालन, बाड़ी से लेकर वर्मी कंपोस्ट खाद की क्वालिटी की उच्च गुणवत्ता को बताया। उन्होंने सभी सहायता समूह की विधियों को प्रोत्साहित करते हुए कहा कि हमें निरंतर ऐसे अच्छे प्रयासों को जारी रखना है और शासन की मंशा को एक नई दिशा देना है। इस अवसर पर जिला पंचायत सीईओ अश्वनी देवांगन, दुर्ग एसडीएम मुकेश रावटे एवं अधिकारीगण उपस्थित रहे। ग्रैंड ACN न्यूज़ के लिए दुर्ग से Naseem Faruki की रिपोर्ट।